नमो नमः। व्यंजन संधि के नियम की बात करते हैं। नियम है परसवर्ण। अनुस्वार के बाद कोई भी वर्गीय व्यंजन आ जाए तो अनुस्वार के स्थान पर आगे वाले वर्ण के वर्ग का पंचम वर्ण हो जाता है। यह नियम पदांत में कभी-कभी लगता है, जैसे संस्कृतम पठति, संस्कृतम पठति, लेकिन अम जमा कितः, क के स्थान पर ग अंकितः, सम जमा कल्पः संकल्पः, कुं जमा ठितः कुंठितः और अंग जमा चित अंचित। तो इस प्रकार आप देखते हैं कि अंकित में क जब सामने आया, वर्ग का प्रथम वर्ण आया तो उसके स्थान पर ग हो गया, पंचम वर्ण हो गया अनुस्वार का। इसी तरह से जब क आया संकल्प में तो ग हो गया, लेकिन जब ठ आया तो अणकार हो गया, और जब च आया अंचित में तो य हो गया। तो इस नियम में ये बात आप ध्यान में रखें।